Hello students, myself Saptesh Kumar, Associate Professor, Department of Physics, Government College Sujangarh. Students, आज मैं बीएससी पार्ट फर्स्ट के जो स्टूडेंट्स हैं उनसे रूबरू हो रहा हूं। और सबसे पहले हम जो Potential well होता है और या उसे के हिंदी में जो विभव कूप कहते हैं उसके बारे में बात करेंगे और किस तरह एक विभव कूप को परिभाषित किया जाता है और किस तरह विभव कूप में दोलन संभव होते हैं, उस सब की चर्चा हम आज करेंगे। तो सबसे पहले हम विभव कूप को परिभाषित करते हैं। तो यदि किसी कण की चित्र में प्रदर्शित बिंदु B पर गतिज ऊर्जा शून्य हो तथा कण गति करने के लिए स्वतंत्र हो तो वह बिंदु P की ओर अग्रसर होगा और P पर पहुंचने पर इसकी स्थिति ऊर्जा न्यूनतम एवं गतिज ऊर्जा अधिकतम होगी। P पर पहुंचने के पश्चात कण अपनी गतिज ऊर्जा के कारण x अक्ष को ऋणात्मक दिशा में गति करता हुआ बिंदु A तक पहुंचेगा, जहां इसकी गतिज ऊर्जा पुनः शून्य हो जाएगी तथा स्थिति ऊर्जा अधिकतम होगी। इसके पश्चात कण पुनः A से P की ओर गति करता हुआ P को पार कर बिंदु B पर पहुंचेगा और P के दोनों ओर वह गति बार बार दोहराई जाएगी। ऊपर वर्णित स्थिति ऊर्जा वक्र का बिंदु A, B व P के मध्य घिरा जो आपका क्षेत्र है वह विभव कूप कहलाता है। तो विभव कूप को आप एक बॉल की तरह कंसिडर कर सकते हैं कि यदि हम बॉल के किनारे से किसी आ, किसी भी कण को छोड़ें तो वह तली में जाता है, तली के न्यूनतम पहुंच पॉइंट तक पहुंचता है और उसके बाद वो अपनी गति ऊर्जा के कारण ऊपर जाता है और यह गति तब तक दोहराई जाती रहती है जब तक कि उसकी संपूर्ण ऊर्जा समाप्त नहीं हो जाती। तो ऐसा ऐसी कोई भी संरचना आपकी विभव कूप कहलाती है जहां इस तरह का गतिज ऊर्जा और स्थिति ऊर्जा आपस में परिवर्तित होती रहती हैं और अंत में अवमंदन के कारण समाप्त हो जाती हैं। तो यह जो प्रक्रिया है यह एक तरह से विभव कूप में दोलन प्रक्रिया कहलाती है। तो यदि कण की गतिज ऊर्जा कण की बिंदु B पर स्थित ऊर्जा व कण की बिंदु P पर स्थित ऊर्जा के अंतर से कम है तो कण इस विभव कूप में बंद अवस्था में होगा। यदि कण की गतिज ऊर्जा UB माइनस यूपी से अधिक है तो कण इस विभव कूप से स्वतंत्र हो जाएगा। इसलिए UB माइनस यूपी विभव कूप की बंधन ऊर्जा कहलाती है। अर्थात कहने का मतलब यह है कि यदि कण को गतिज ऊर्जा इतनी दे दी जाती है कि वह बिंदु ए या बिंदु बी को पार कर जाता है तो उस स्थिति में वो इस विभव कूप में बंद नहीं रहेगा। तो एक तरीके से U B minus U P कण की जो स्थिति ऊर्जा का अंतर है बिंदु बी पर या बिंदु ए पर और पी पर जो है, ऊर्जा है, उन दोनों का जो अंतर है वो उसकी बंधन ऊर्जा कहलाती है। अर्थात जब तक कण की गतिज ऊर्जा इस ऊर्जा से कम है, कण इस विभव कूप में दोलन करता रहेगा। विभव कूप में दोलनी गति का अब हम समीकरण किस तरह निकालेंगे, किस तरह उसका आ, उसको डेराइव करेंगे, उस पर बात करते हैं। तो यदि विभव कूप में दोलन करते किसी कण की स्थायी संतुलन की स्थिति पी पर स्थिति ऊर्जा you x zero हो हो तो किसी अन्य बिंदु एक्स पर कण की स्थिति ऊर्जा को टेलर सीरीज विस्तार द्वारा व्यक्त किया जा सकता है। U x equal to U x zero plus delta U over delta x at x G at x equal to x zero into x minus zero plus del two U over del x square at x zero x minus x zero का whole square over factorial two plus del three U over del x three at x zero x minus x zero whole power three over factorial three dot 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 dot. इसे समीकरण वन के द्वारा व्यक्त कर सकते हैं। अब you x minus अब you x और एक्स are x से स्पष्ट है कि at x equal to x zero या बिंदु पी पर del u over del x का मान शून्य होगा तथा del two u over del x square का मान धनात्मक होगा होगा। यदि del two u over del x square at x is equal to zero बराबर के और del two del three u over del x three at x is equal to k one लिखा जाए तो समीकरण को समीकरण एक को निम्न प्रकार लिखा जा सकता है। U x equal to u x zero plus one by two k x minus x zero का square plus one by six x minus x zero cube plus dot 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 समीकरण दो। तो अब यदि बिंदु P की P को मूल बिंदु पर विस्थापित कर दिया जाए तो उपरोक्त समीकरण दो को निम्न प्रकार भी लिखा जा सकता है। U x equal to U zero plus half k x square plus one by six k one x cube dot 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 equation number three. समीकरण तीन में you zero मूल बिंदु पर कण की स्थितिज ऊर्जा है, चूँकि x zero equal to zero. अब यदि कण का P के सापेक्ष विस्थापन x बहुत छोटा हो तथा सुविधा के लिए मूल बिंदु पर कण की स्थिति ऊर्जा को शून्य माना जाए तो समीकरण तीन का रूप निम्न प्रकार का होगा, U X equal to half K X square. X के उच्च घात वाले पदों को छोड़ दिया गया है। समीकरण चार को लिखते समय जो x का मान क्योंकि बहुत छोटा है इसलिए x क्यूब एक्स फोर के मान और भी अति अल्प होंगे, इसलिए उनको नगण्य मानते हुए समीकरण तीन को समीकरण चार के रूप में लिखा गया है। समीकरण चार का यदि अवकल अवकलन किया जाए तो del U X over del X equal to K X, अतः विभव कूप में दोलन करते हुए कण पर लगने वाला जो बल है F X equal to minus del U X over del X equal to minus K X या F X equal to minus K X, यह समीकरण पाँच के द्वारा व्यक्त किया गया है। समीकरण पाँच से स्पष्ट है कि विभव कूप में दोलन करते हुए कण का विस्थापन यदि बहुत छोटा है तो कण पर लगने वाले बल की प्रकृति वही होगी जो कि एक सरल आवर्त गति करते हुए कण पर लगने वाले बल की होती है। अतः हम कह सकते हैं कि छोटे आयाम के दोलनों के लिए विभव कूप में कण की गति सरल आवर्त गति होती है, चाहे विभव कूप का आकार कैसा भी क्यों ना हो। अब हम सरल आवर्त गति की बात करते हैं कि सिंपल हार्मोनिक मोशन। वैसे तो सिंपल हार्मोनिक जो motion होती है, सरल आवर्त गति होती है, उसके विषय में आप ट्वेल्थ लेवल पर या सेकेंडरी, हायर सेकेंडरी लेवल पर पढ़ते आए हैं और उसके विषय में बहुत कुछ आपको आप जानते होंगे, लेकिन फिर भी हम इसे दोबारा से सबको रिपीट करेंगे। तो यदि कण पर लगने वाले बल F को निम्न समीकरण द्वारा व्यक्त किया जा सके, F equal to minus K X, तो ऐसे बल क्षेत्र में कण की गति सरल आवर्त गति होती है। यहाँ पर x कण का साम्यावस्था से विस्थापन तथा k नियतांक है। यदि कण का द्रव्यमान m हो तो कण की गति के लिए समीकरण को निम्न प्रकार लिखा जा सकता है, F equal to M A की सहायता से m d two x over d t square is equal to minus K x या d two x over d t square plus K by m x equal to zero. यदि के बाई एम बराबर ओमेगा जीरो स्क्वायर लिखा जाए तो सरल आवर्त गति करते हुए कण का समीकरण d two x over d t square plus omega zero square x बराबर जीरो होगा। उपरोक्त समीकरण S H M simple harmonic motion समीकरण को व्यक्त करता है। अब हम सिंपल हार्मोनिक motion में गति करते हुए कण के वेग की बात करेंगे। कण के वेग का जो आंक एक तरीके से किस तरह उसका परिकलन किया जा सकता है वो हम बात करते हैं। तो एस एच एम करते हुए कण का वेग ज्ञात करने के लिए हम समीकरण d two x over d t square बराबर minus omega zero square x को दोनों ओर d x by d t से गुणा करते हैं। तो d x by d t d two x over d t square equal to minus omega zero square x d x over d t या v d v by d t बराबर omega zero square x d x by d t या v d v equal to minus omega zero square x d x. उपरोक्त समीकरण का यदि समाकलन किया जाए तो हमें निम्न समीकरण प्राप्त होती है v square by two equal to minus omega zero square x square by two plus c, जहाँ सी समाकलन नियतांक है। अब यदि सरल आवर्त गति करते हुए कण का आयाम ए माना जाए तो x equal to ए पर v equal to zero, अर्थात आयाम की स्थिति में कण का वेग क्योंकि जीरो हो जाता है, इसलिए यहाँ पर x equal to ए पर v equal to zero लिया जाए तो zero equal to minus omega zero square a square by two plus c, जिससे c equal to omega zero square a square by two. समीकरण टू, समीकरण दो से c का मान समीकरण एक में यदि प्रतिस्थापित किया जाए तो हमें निम्न समीकरण प्राप्त होती है v square by two equal to minus omega zero square x square by two plus omega zero square a square by two या v square equal to minus omega zero square x square by minus omega zero square x square plus omega zero square a square या v square equal to omega zero square a square minus x square या v equal to omega zero under root a square minus x square. समीकरण तीन एस एच एम में विस्थापन x की स्थिति में कण के वेग को व्यक्त करती है। अब हम यहाँ पर तीन स्थितियों पर विचार करते हैं। सबसे पहले स्थिति फर्स्ट, यदि x equal to zero अर्थात साम्य अवस्था, तो उस स्थिति में v equal to a omega zero होता है और यह वेग का अधिकतम मान होता है। यह एस एच एम करते हुए कण का अधिकतम वेग है, अतः हम कह सकते हैं कि साम्य अवस्था से गुजरते हुए कण का वेग अधिकतम होता है। स्थिति सेकंड, यदि x equal to ए हो अर्थात कण अपने अधिकतम आयाम की स्थिति में हो तो v equal to zero, क्योंकि a a square minus a square जो टर्म्स है वो आपको जीरो प्रदान करता है, अतः v का मान जीरो होगा। अर्थात जब कण अधिकतम विस्थापन आयाम की स्थिति में होता है तो उसका वेग शून्य होता है।
अब हम दोलक का जो विस्थापन है उसके विषय में बात करते हैं। तो दोलक के लिए साम्यावस्था से x दूरी पर वेग v equal to omega zero under root a square minus x square या d x by d t equal to omega zero under root a square minus x square, जिससे d x over under root a square minus x square equal to omega zero d t. समीकरण एक समीकरण एक का समाकलन करने पर integrate integration d x over under root a square minus x square equal to integration omega zero d t, जिससे sine inverse x over a equal to omega zero t plus phi k या x by a equal to sine omega zero t plus phi k या x equal to a sine omega zero t plus phi k। समीकरण दो, जो उपरोक्त समीकरण को दो से व्यक्त किया गया है, तो समीकरण दो दोलन करते हुए गति करते हुए कण का विस्थापन समीकरण है। इस समीकरण में फाई कण की प्रारंभिक कला कहलाती है। तो स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में हम यहीं पर समाप्त करते हैं। इसके बाद कल जो लेक्चर होगा उसमें कण का आवर्तकाल किस तरह निकाला जाता है या सरल आवर्त गति करते हुए कण की ऊर्जा का मान क्या होगा, इस सब पर विचार करेंगे। तो तब तक आप इसको पढ़िएगा, ध्यान से पढ़िएगा और यदि कहीं प्रॉब्लम है तो मुझसे कांटेक्ट करिएगा। धन्यवाद।